साथी हैं, उनको नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और शुरुआत करूंगा मैं राजौरी से। मेरी बहुत संवेदनाएं हैं उन परिवारों से जिन्होंने अपने खोए हैं। और टेररिज्म को हमारी पार्टी से बेहतर कोई नहीं जानता। ये एमएचए का डेटा है कि सबसे ज़्यादा कार्यकर्ता और विधायक जिस पार्टी के शहीद हुए हैं वो National Conference है। तो हमने सबसे पहले तिरंगा थामा था और आज तक थामा हुआ है मजबूती से। जो रजौरी में किलिंग्स हुई हैं उसके लिए ज़िम्मेवार कौन है? जब पिछले कुछ समय से राजौरी को आतंकवाद मुक्त घोषित किया गया था, तो अब क्या वजह है जो वहाँ पर टेररिज्म जो है दोबारा अपने पैर पसार रहा है? और वो कौन अधिकारी हैं जिनकी नलायकी की वजह से हमने वो इतनी महत्वपूर्ण जानें खोई हैं? एक भय और खौफ का माहौल है आज। लोग आज घर से बाहर निकलने में डर रहे हैं। क्या यह है नया जम्मू कश्मीर? क्या ऐसा जम्मू कश्मीर भाजपा बनाना चाहती है जहां हर एक व्यक्ति जो है डर से, भय से जिए? कश्मीरी पंडित जो है आज पैकेज एम्प्लॉय, भाजपा दफ्तर के बाहर वो हड़ताल में बैठा हुआ है, कश्मीर नहीं जाना चाहता है। वो कहता है डर लगता है हमें मार देंगे। वो मरने से नहीं डरता, वो वो इतनी बात कह रहा है कि कोई ना कोई श्योरिटी तो दो, अगर हम मर गए, शहीद हो गए तो हमारे बच्चों का क्या होगा, परिवार का क्या होगा। ये चाहता है बस, लेकिन आप वो भी करना नहीं चाहते। रिजर्व कैटेगरी एम्प्लॉई हैं, वो भी बैठे हुए हैं, उनको सुनने वाला कोई नहीं। चार महीने सड़कों में बैठे हुए हैं। तो चल क्या रहा है जम्मू कश्मीर में? भाजपा चाहती क्या है? 370 एब्रोगेशन के बाद जो यहाँ के हालात बने हुए हैं, नौजवानों से पूछो, किसानों से पूछो, जवानों से पूछो, कितने मुश्किलों से उनकी ज़िंदगी बीत रही है। कोई पूछने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं। अटल बिहारी वाजपेयी जी बहुत senior नेता थे भाजपा के, प्रधानमंत्री थे, मैं नमन करता हूँ। और उनका कहना था, कश्मीरियत, इंसानियत, जमहूरियत। कश्मीरियत तभी समझ सकते हो जब आप इंसानियत और जमहूरियत में विश्वास रखते हो। चुनाव आपने करवाने नहीं है और असंवैधानिक तरीके से आपने जो यहाँ विधानसभा भंग की थी, आपकी फैक्स मशीन ख़राब हो गई तो अभी तक ख़राब पड़ी हुई है। आपकी कौन सी ऐसी मशीन है जो ठीक है? भाजपा और केंद्र सरकार की कौन सी ऐसी मशीन है जो सही रूप से काम कर रही है? आज मैं एक National Conference के कार्यकर्ता के आधार पर ये सवाल नहीं कर रहा, एक आम जम्मू कश्मीर के नागरिक के हैसियत सवाल कर रहा हूँ कि कब तक ऐसा चलेगा, कब तक यहाँ पर लोग जो हैं जिल्लत की ज़िंदगी जीते रहेंगे सड़कों पर, हड़तालों पे। रहबर एक खेल के कल देखे आपने जो प्रोटेस्ट चल रही थी, किस प्रकार से उन पर फोर्स का इस्तेमाल किया गया, औरतों को लाठियों से मारा गया। क्या ये जम्मू कश्मीर भाजपा देना चाहती थी? इसके लिए उन्होंने डोगरों को बरगला कर यहाँ पर कई सपने दिखाए थे। और शायद आप लोगों को पता होगा, दो दिन पहले केंद्र सरकार एक कमेटी बनाती है, MOS home union home minister, minister for home union, वो इस कमेटी के अध्यक्ष हैं जो लद्दाख के लैंड और जॉब्स जो है वो प्रोटेक्ट करेंगे। जितने भी वहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, सोशल लीडर्स हैं, रिलीजियस लीडर्स हैं, उसके पार्ट हैं, मेंबर्स हैं उसके, एलजी साहब उसके मेंबर्स हैं। क्या जम्मू के लोग, कश्मीर के लोग, उनके लिए लैंड और जॉब ज़रूरी नहीं है? क्या उनकी प्रोटेक्शन ज़रूरी नहीं है? कब तक ऐसी भेदभाव, परेशानी जम्मू के लोग देखते रहेंगे, चलती रहेंगी? क्या इसका जवाब भाजपा के पास है? मैं आप लोगों के माध्यम से भाजपा हाईकमान से सवाल करता हूं कि कौन सा जम्मू कश्मीर आप लोगों ने बना दिया हुआ है? आप क्यों यहाँ पर चुनाव नहीं करवा रहे हैं? डीलिमिटेशन अपनी मर्ज़ी से करवाते हैं आप, हर चीज़ अपनी मर्ज़ी से करवाते हैं, उसके बाद भी आप लोग डर रहे हैं, उसके बाद भी आप लोग कह रहे हैं नहीं पहले पंचायत के चुनाव करवाएंगे फिर विधानसभा चुनाव करवाएंगे। तो ऐसा क्या डर आपको सता रहा है कि जो आप चुनाव से दूर भाग रहे हैं? क्यों आप डर रहे हैं? मैं यहाँ से इस मंच से आपको चुनौती देता हूँ कि भाजपा को इस बार हम लखनपुर के पार छोड़ के आएंगे। ये मैं नहीं कह रहा, ये जम्मू का आम नागरिक कह रहा है।
डॉक्टर साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं दो बातें आपके सामने रखना चाहूँगा। सबसे पहले, जैसे हम सब जानते हैं कि सिक्योरिटी के एतबार से जम्मू कश्मीर एक डिस्टर्ब स्टेट है। आए दिन कुछ ना कुछ सुनने को मिलता है। पहले तो सिर्फ कश्मीर से ही खबरें आती थी, मगर अब ऐसा लगता है कि जम्मू भी महफूज नहीं है। एक तरफ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एलजी एडमिनिस्ट्रेशन के टॉल क्लेम्स, एक तरफ से ऐसा नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है कि पोस्ट अगस्त थ्री सेवन अगस्त 2019 जब आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया, हालात यहाँ पे नॉर्मलसी आ चुकी है, हालात यहाँ सामान्य हैं। एक तरफ से टारगेटेड किलिंग्स का जो दौर चल चलता जा रहा है, जिन कश्मीरी भाइयों को National Conference ने under PM prime minister package Kashmir में पहुंचाने का, ले जाने का काम किया, आज वही कश्मीरी भाई जो हैं अपने रीलोकेशन के लिए पिछले आठ महीनों से सड़कों पे।
एक तरफ से टारगेटेड किलिंग्स का ये दौर चल रहा है और दूसरी तरफ से एलजी एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है ये कह रही है कि जम्मू कश्मीर के हालात सामान्य हैं। मैं उन्हें ये कह देना चाहता हूँ कि प्रॉब्लम से दूर भागने से प्रॉब्लम का समाधान नहीं निकलता है। आपको प्रॉब्लम एड्रेस करनी होगी, आपको रूट कॉज जानना होगा कि यहाँ हालात अगर आज तक ख़राब हैं, अगर आप हालात ठीक नहीं कर पा रहे तो इसका, इसकी प्रॉब्लम जो है वो कहाँ लाई करती है। इसके रूट कॉज तक जाइए और इस प्रॉब्लम को एड्रेस कीजिए। क्या शायद आपकी कोई पॉलिसी जो जम्मू कश्मीर को लेके है, उस पॉलिसी में कोई ऐसी कमी है जिससे जम्मू कश्मीर बेहतर नहीं हो रहा, जिस जिसमें जम्मू कश्मीर के हालात जो हैं सामान्य नहीं हो पा रहे। दूसरी बात जो मैं यहाँ करना चाहूँगा और जो बहुत बड़ी बात है, जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि it's been four and half years that Jammu and Kashmir is without an elected government, and the government of any day, any day, elected government of any day is better than this pathetic government, bureaucratic setup. आज जो ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम है जम्मू कश्मीर में पिछले चार, साढ़े चार साल से, कब तक, आखिर कब तक आप जम्मू कश्मीर को और जम्मू कश्मीर की आवाम को जमहूरियत, जमहूरी निज़ाम से दूर रखेंगे? आखिर कब तक लोगों की आवाज़ को दबाया जाएगा? जब डेमोक्रेसी में लोगों की राय सुनी जाती है और उस राय पे अमल होता है, ना कि सरकार की तरफ से अपनी राय लोगों पे थोपी जाए। मैं ये कहना चाहूँगा कि एलजी साहब एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड से हैं, उन्हें ये जानना होगा कि आज चार सालों में तो आपने जम्मू कश्मीर को सिर्फ लाठी चार्ज, स्कैम्स, यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट, लोगों को क्या दिया? इन चार सालों में जम्मू कश्मीर ने सिर्फ खोया है। और ये कैसा प्रेसिडेंट आप सेट कर रहे हैं? हमारे बुज़ुर्गों ने हमें ये ऐसा जम्मू कश्मीर नहीं दिया था जैसा कश्मीर, जम्मू कश्मीर आप हमारी आने वाली नस्लों के लिए बना रहे हैं। मेरी ये गुजारिश है आपसे, और एलजी साहब, जैसे मैंने पहले भी कहा कि पॉलिटिकल बैकग्राउंड से हैं, वो समझते हैं कि ब्यूरो, एक ऑटोक्रेसी में और डेमोक्रेसी में क्या फ़र्क होता है। ऑटोक्रेसी और डेमोक्रेसी का फ़र्क समझिए और जम्मू कश्मीर में डेमोक्रेसी को रिस्टोर कीजिए, वरना हम अपने आने वाली नस्लों को जो है सही जवाब नहीं दे पाएंगे। डॉक्टर साहब कंटिन्यू करेंगे।